यहाँ जंगल में शिकारियों की कमी नहीं है। यहाँ आपको हर साइज और हर वैरायटी के जानवर देखने को मिलते हैं, जिन्हें अपनी ताकत और क्रूरता के दम पर सभी जानवरों को झुकाना आता है। हालांकि किंग ऑफ द jungle शेर को माना जाता है, लेकिन ऐसे जानवर भी अस्तित्व में हैं जो हर मायने में शेर के बराबर ताकत और हिम्मत रखते हैं। ये सभी जानवर अपने अपने क्षेत्र में कमाल करते हैं, लेकिन सवाल आता है कि क्या इनमें से भी कोई जानवर शेर को हरा सकता है? अगर हाँ, तो चलिए उन जानवरों की क्षमता को भी जान लेते हैं। आज के वीडियो में हम कुछ ऐसे ही जानवरों के बारे में बात करने वाले हैं जो शेर को मात दे सकते हैं। नंबर एक, टाइगर। वाइल्ड कैट की प्रजातियों से संबंध रखने वाले बाघ किसी भी स्किल में शेर से कम नहीं होते। हाई जंप लगाने से लेकर स्पीड के साथ दौड़ने तक टाइगर शेर से एक कदम आगे रहते हैं। सबसे खास बात है कि बाघ अकेले ही जंगल में शिकार करना और सरवाइव करना जानता है। इसके मजबूत जबड़ों में 1000 बाइट फोर्स की ताकत होती है। टाइगर की मसल्स 70% ज्यादा मजबूत होती है, लेकिन इनकी लोअर बोन डेंसिटी शेर से कम होती है। मसल्स स्ट्रेंथ की अगर बात करें तो टाइगर ज्यादा ताकतवर होते हैं। 10 फीट तक बढ़ने वाले ये जीव कुदरत के सबसे बेखौफ शिकारी हैं, जो वजन में 600 पाउंड तक होते हैं। रिसर्च बताती है कि एक बाघ अपने शरीर के दो गुना बॉडी वेट को कैरी कर सकते हैं। इस क्लिप में आप देख सकते हैं कि कैसे अपने जबड़े की ताकत से गाड़ी को खींच रहा है। रिसर्च बताती है कि एक बाघ का शरीर शेर से ज्यादा फ्लेक्सिबल होता है। इनकी हाई जंप भी शेर से ज्यादा खतरनाक होती है। ऐसे में जब ये दो जानवर आमने सामने आते हैं तो मुकाबला टक्कर का होता है। नंबर दो, गोरिल्ला। दोस्तों, गोरिल्ला को आप उसकी क्यूट हरकतों और फनी साइड के लिए जानते होंगे, लेकिन खुश मिजाज दिखने वाला यह जानवर कमाल का है। ताकत और बुद्धि की तो इसमें कोई कमी नहीं है। रिसर्च बताती है कि गोरिल्ला की ताकत उसके शरीर के वजन से दस गुना ज्यादा होती है। आपने देखा होगा कि आमतौर पर ये जीव बड़ा और वजनी होता है। इनके शरीर की ऊंचाई हमें 1.6 मीटर तक मिलती है, लेकिन इनके शरीर का वजन लगभग 300 केजी तक होता है। इसके विपरीत एक अफ्रीकन Lion की अगर बात करें तो वो आकार में 250 केजी तक ही पाया जाता है। एक गोरिल्ला की बाइट फोर्स 1300 पाउंड्स पर स्क्वायर इंच होती है, जबकि एक शेर की बाइट फोर्स 650 पीएसआई होती है। यानी कि गोरिल्ला शेर से न सिर्फ दुगना काटने की क्षमता रखता है, बल्कि काटने के साथ साथ गोरिल्ला के आर्म्स भी कमाल के होते हैं। ये केवल एक ही पंच से अपने दुश्मन के सर को तोड़ना जानता है। फैक्ट्स बताते हैं कि गोरिल्ला आर्म के एक हमले में लगभग 3000 पाउंड पर स्क्वायर इंच का फोर्स होता है। इतनी फोर्स काफी है जंगल में किसी भी जानवर को मजा चखाने के लिए या फिर उसे कड़ी टक्कर देने के लिए। नंबर तीन, पोलर बियर। ठंडे इलाके में रहने वाले पोलर बियर जितने सुंदर और आक्रामक जानवर हैं, उतने ही ताकतवर भी हैं। इस प्रजाति के मेल फीमेल के मुकाबले आकार में बड़े होने के साथ साथ वजन में 800 केजी तक पड़ते हैं। भारी भरकम होने के साथ साथ ये जीव दुनिया के सबसे बड़े कार्निवल भी हैं। यही फीचर्स पोलर बियर को ठंडे इलाकों में अपना दबदबा बनाए रखने में मदद करते हैं। कमाल की शारीरिक ताकत के चलते ही पोलर बियर एक Lion से भी टक्कर ले सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि शेर की तरह ही पोलर बियर को किसी से खौफ नहीं होता। अगर सच कहें तो कुदरत ने इसके लिए किसी शिकारी को बनाया ही नहीं है। जानवर तो क्या, इन्हें तो इंसानों से भी कोई डर नहीं लगता। नंबर चार, बफेलो। शेर भले ही जंगली भैंसों का शिकार करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि जंगली भैंस को ब्लैक डेथ के नाम से भी जाना जाता है? ये जीव जब गुस्से में आते हैं तो शेर को अच्छा मजा चखाते हैं। उनसे लड़ने के लिए इनका सबसे बड़ा फीचर इनके सींग होते हैं, जो अक्सर शेर को खतरे में डाल देते हैं। ये क्लिप्स दिखाती हैं कि भैंस अपने सींग से शेर को कितनी कमाल की पटकनी देते हैं और उन्हें मैदान छोड़कर भागने पर मजबूर कर देते हैं। एक भैंस साइज में चार मीटर तक बड़े होने के अलावा वजन में एक हजार किलोग्राम तक होती है। एक बड़े सर के साथ साथ वाइल्ड बफेलो के पास तगड़ा शरीर भी होता है। दो तो भैंस के सर पर उगे हॉर्न पांच फीट लंबाई तक बढ़ सकते हैं और एक ही वार में शेर का काम तमाम कर सकते हैं। नंबर पांच, हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस 180 डिग्री तक अपना मुंह खोलकर किसी भी जानवर के अंदर खौफ पैदा करने की काबिलियत रखते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस जीव के पास बड़े मुंह के साथ साथ मजबूत जबड़े भी होते हैं। 2000 पाउंड पर स्क्वायर इंच की बाइट फोर्स के साथ ये जीव एक शेर को दो हिस्सों में काटने की काबिलियत भी रखते हैं। ध्यान रहे कि दुनिया के सबसे बड़े लैंड एनिमल्स में से एक हैं। चार मीटर तक बढ़ने वाले हिप्पोपोटामस वजन में बत्तीस सौ केजी तक के होते हैं। इतने ज्यादा वजन के बाद भी पानी में इनकी तैरने की क्षमता कमाल की होती है। जमीन से ज्यादा इन्हें पानी में रहना पसंद होता है और ये पांच मिनट तक सांस रोककर पानी के अंदर रहना जानते हैं। नंबर छह, पाइथन। सांप भी शेर से उलझ सकते हैं। यह सुनने में भले ही अटपटा लगता है, लेकिन जंगल में कोई भी जीव कभी भी किसी से भी उलझ सकता है। ये बात किसी से छिपी नहीं है कि जहर को लेकर पायथन से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन खतरनाक शिकारियों में जहर होता ही नहीं है। क्योंकि पाइथन का मुख्य फीचर होता है कि वो अपने शिकार को निगल कर खाता है। एशिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले सांप की यह प्रजाति 10 मीटर तक बढ़ सकती है और शिकार पर अपने शरीर को रैप करके उसका दम निकाल देती है। जैसे जैसे शिकार पाइथन की पकड़ से बाहर निकलने की कोशिश करता है, यह अपनी पकड़ और तेज करता जाता है और फिर थोड़ी ही देर में उसे निगलना शुरू कर देता है। यह जीव अक्सर बड़े जानवरों को शिकार बनाते हैं और धीरे धीरे उन्हें निगल जाते हैं। पाइथन का शरीर फ्लेक्सिबल होता है। यह बड़े से बड़े मैमल्स और रेप्टाइल को भी निगल जाते हैं। नंबर सात, राइनोसोर्स। राइनोसोर्स एक ऐसा जीव है जिसका कोई नेचुरल प्रेडेटर नहीं है। बड़े शरीर, ताकत और मोटे सींग के साथ राइनो और उसका गुस्सा भी कमाल का होता है। यह अपने आक्रामक स्वभाव में किसी भी जानवर को मजा चखा सकते हैं। एक बड़ा राइनोसोर्स वजन में पांच टन तक का होता है। आप समझ सकते हैं कि इतने भारी जानवर से उलझना शेर के लिए कितना मुश्किल होता होगा। वह चाहकर भी इसकी दो इंच मोटी चमड़ी को आसानी से घायल नहीं कर पाते होंगे। अगर कभी शेर इन जीवों से उलझने की कोशिश करते हैं तो राइनोसोर्स अपने सींग का इस्तेमाल करके शेर को आसानी से हवा में उड़ा देते हैं और दोनों के बीच के बैटल ऑफ को अपने नाम कर लेते हैं। नंबर आठ, जिराफ। यह तो हर कोई जानता है कि जिराफ दुनिया के सबसे बड़े लैंड एनिमल्स हैं। ये 18 फीट लंबे होने के साथ साथ वजन में 3000 पाउंड तक बढ़ सकते हैं। कुछ लोगों को शांत स्वभाव वाले इन जानवरों का शेर से भिड़ना कुछ हजम नहीं होता। वैसे तो जिराफ एक हर्बिवोरस जानवर है, लेकिन ताकत की इनके पास कोई कमी नहीं है। खास बात तो यह है कि जिराफ बेवजह लड़ाई में घुसना पसंद नहीं करते। इन्हें गुस्सा तभी आता है जब खतरा इनकी जान पर होता है। कहते हैं कि जिराफ की टांगें काफी शक्तिशाली होती हैं। अपने एक ही किक से वह 2000 पाउंड के फोर्स से दुश्मन को नीचे गिरा देते हैं। इनकी एक किक शेर को केवल घायल ही नहीं करती, बल्कि उनकी जान भी ले लेती है। जंगल में हमें ऐसी कई लड़ाइयां देखने को मिलती हैं जहां बैटल ऑफ की शुरुआत शेर करता है, लेकिन उनके हमले पर ये जीव भी चुप नहीं बैठते हैं। Number नौ, zebra. Black and white pattern वाले इस जानवर को जंगल में आसानी से ढूंढा जा सकता है और यही वजह है कि शेर और जेब्रा ज्यादातर एक दूसरे से ही भिड़ते हैं। शेर की पूरी कोशिश रहती है कि वह जेब्रा को अपना शिकार बना सके। कई बार शेर ऐसा करने में सफल हो भी जाते हैं, लेकिन ऐसी बैटल ऑफ भी देखने को मिलती है जहां ये जीव शेर को अच्छा मजा चखाते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि जेब्रा वजन में साढ़े चार सौ केजी तक बढ़ सकते हैं। ऐसा कहा जाता है कि पूरी दुनिया में सबसे पावरफुल किक जेब्रा की होती है। शेर या अपने दुश्मन से लड़ते हुए यह इस फीचर का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे कई मामले सामने आते हैं जहां जेब्रा अपनी किक से सीधे शेर के सर पर हमला करते हैं और इसी के चलते शेर की मौत हो जाती है। अब बात करते हैं इस लिस्ट के आखिरी दावेदार और खतरनाक कुत्ते की। जी हां, आपने सही सुना, हम बात कर रहे हैं कॉकेशियन शेफर्ड डॉग की, एक वफादार, ताकतवर और हिम्मती कुत्ते के रूप में। कॉकेशियन शेफर्ड डॉग अपने परिवार को सुरक्षित करने के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। अपने झुंड और परिवार को बचाने के लिए इस प्रजाति को मुख्य रूप से ब्रीड किया जाता है। कॉकेशियन माउंटेन रीजन में पाए जाने वाले ये कुत्ते काफी ताकतवर होते हैं। इन्हें फुली ट्रेंड किया जाता है। वक्त आने पर ये एक शेर से भी भिड़ सकते हैं। वजन में 100 किलोग्राम तक पाए जाने वाले इन जीवों को किसी से डर नहीं लगता। आप क्लिप में देख सकते हैं कि ये किस तरह से इंसान के प्रति भी अपना एग्रेशन दिखाते हैं। तो दोस्तों, यह थे दस ऐसे शिकारी जिन्हें शेर से उलझने का डर जरा भी नहीं सताता। मौका आने पर ये सभी अपने अंदाज में शेर से लड़ते हैं और उसे कड़ी टक्कर देते हैं। तो दोस्तों, आपकी नजर में इनमें से सबसे ताकतवर जीव कौन सा है जो शेर को हरा सके? कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला या फिर इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे जरूर शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस आप मिस न करें। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।